ये कहानी एक पक्षीपुर नामक जंगल की है, जहाँ एक तोते महाराज का राज्य था। मीनू चिड़िया तोते महाराज की वजीर थी और वे तोते महाराज को एक बहुत ज़्यादा अहम बात बताने आई थी।
अरे मीनू चिड़िया, बताओ क्या खबर लेकर आई हो? जंगल के हालात कैसे हैं? सब ठीक तो है ना?
अरे महाराज, कुछ भी ठीक नहीं है। जंगल के हालात तो बहुत ज्यादा बुरे हैं। अगर हमने वक्त रहते ही कुछ नहीं किया तो हमारे हाथ से सब कुछ निकल जाएगा महाराज।
अरे क्या बात है मीनू, तुम इतनी ज्यादा चिंतित क्यों नजर आ रही हो? मुझे बताओ।
महाराज, हमारे आधे से ज्यादा जंगल पर कब्जा हो चुका है और तो और उसने तो हमारे खेतों को भी नहीं छोड़ा, उसने हमारे खेतों पर भी कब्जा कर लिया है।
अरे तुम किसकी बात कर रही हो और कौन है जिसने हमारे खेतों पर कब्जा कर लिया? उसकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई?
अरे महाराज, वे एक खूनखार कौवा है जिसे पक्षियों को मारकर उनका खून पीने की आदत लग चुकी है। वे बहुत ज्यादा खतरनाक है। एक बार उसने अपनी जिंदगी में किसी पक्षी का खून गलती से पी लिया था, तब से उसे बड़ा मजा आने लगा और वह हर पक्षी को मार मार कर उसका खून पीने लगा महाराज। यहाँ तक कि उसने तो अपने पिता को भी नहीं छोड़ा। महाराज, अब वह खूनखार कौवा हमारे जंगल में आ चुका है और उसने हमारे आधे से ज्यादा जंगल को अपने कब्जे में ले लिया है। उसने अपने वश में चार खूनखार चीलों को किया हुआ है। जो भी पक्षी उसकी बात नहीं मानता या उससे लड़ने की कोशिश करता है, वह उन चीलों से कहकर उस पक्षी को उठवा लेता है और अपने पास लाकर उस पक्षी को मारकर उसका सारा खून पी जाता है महाराज।
अरे मीनू चिड़िया, मेरे जंगल में इतना कुछ हो रहा है और मैं यहाँ आराम से बैठा हूँ। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैं उस खूनखार कौवे को बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा और उसे जान से मार डालूंगा।
आप ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि सबसे पहले तो आपकी रुकावट वे चार खूनखार चील बचेंगी। अगर आप उनसे भी बच गए तो उस कौवे के पास एक अजीब सी चीज है जिससे वे हर पक्षी को अपने वश में कर लेता है महाराज।
अरे मीनू, परंतु हमें इस कौवे का जल्द से जल्द कुछ ना कुछ तो करना ही होगा, वरना तो ये हमारे पूरे जंगल को बर्बाद कर देगा।
अरे महाराज, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, मेरे पास एक उपाय है जिसके रहते हम इस कौवे को अच्छा सबक सिखा सकते हैं।
वहीं दूसरी तरफ उस खूनखार कौवे ने पक्षियों की लाशों को एक बयाबान सी जगह पर एक दरख्त से उल्टा लटकाया हुआ था और वे उन लाशों को देख देख कर कह रहा था,
अरे पक्षियों, तुम्हारा खून तो बहुत ज्यादा स्वादिष्ट है। इसे पीकर तो मेरे जिस्म में ताकत सी आ जाती है। ऐसा ऐसा लगता है जैसे मुझसे अब कोई नहीं जीत सकता।
तुम तो जानते हो मैं कितना ज्यादा दुष्ट हूँ। मैंने जब अपने पिता को ही नहीं छोड़ा तो मैं तुम सबको कैसे छोड़ूंगा? और और तो और जो पक्षी मेरी बात नहीं सुनता उसको मैं अपने वश में कर लेता हूँ और फिर उसे मारकर उसका सारा खून पी जाता हूँ।
अभी वे कौवा ये सब कुछ कह ही रहा होता है कि तभी उसे याद आता है कि उसने अपनी चारों चीलों से पक्षियों का खून मंगाया था और वे उन्हें जोर से चिल्लाकर कहता है,
अरे कहाँ मर गए सारे के सारे? मैंने तुम्हें पक्षियों का खून लाने को कहा था, परंतु मुझे लगता है तुम इस जन्म में मुझे लाकर नहीं दोगे।
कौवे का इतना कहना ही था कि वे चारों चीलें फौरन से उसके सामने पक्षियों के खून से भरा हुआ एक गिलास लाकर रख देती हैं।
अरे ये हुई ना कोई बात, अब लग रहा है कि तुम चीले मेरी गुलाम हो, बस काम थोड़ा जल्दी किया करो।
फिर क्या था, वे खूनखार कौवा देखते ही देखते पक्षियों के खून से भरा हुआ पूरा गिलास एकदम से पी जाता है।
हम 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 हम, आह, मजा आ गया। ऐसा खूनी शरबत तो पूरे संसार में कहीं नहीं मिल सकता।
यहाँ वह खूनखार कौवा पूरे जंगल में आतंक मचा रहा था और वहीं दूसरी तरफ मीनू चिड़िया ने सोच लिया था कि उसे अब क्या करना है। मीनू चिड़िया उस खूनखार कौवे को सबक सिखाने के लिए उसके पास जाने के लिए निकल जाती है और देखते ही देखते कुछ ही समय में वह उस कौवे के पास पहुंच भी जाती है। कौवा मीनू चिड़िया को अपने सामने देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होता है। वह सोचता है ये कौन बेवकूफ़ पक्षी है जो अपनी मौत को दावत देने के लिए खुद उसके पास आ गया।
अरे कौवे, बहुत हो गए तुम्हारे जुल्म, तुमने हमारे पक्षियों को बहुत जान से मार लिया, अब बस कर दो, वरना देखना तुम्हारे साथ बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। ये जो चील तुमने पाली हुई है ना, यही तुम्हें नोच नोच कर खा जाएंगी।
अरे वाह, सारी बातें एक तरफ, परंतु तुम्हारी हिम्मत की तो दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि तुमने इतना जोखिम भरा काम जो किया है। या तो तुम बहुत ज्यादा बहादुर हो या फिर बहुत ज्यादा बेवकूफ हो जो अपनी मौत को दावत देने के लिए खुद मेरे पास आ गई।
अरे कौवे, जहाँ तक बहादुरी की बात है तो मैं बहुत ज्यादा बहादुर हूँ, क्योंकि मैं तुमसे बिल्कुल नहीं डरती हूँ। और एक बात याद रखना, हर चीज का अंत जरूर होता है और तुम्हारा अंत तो मुझे आसपास ही नजर आ रहा है।
अरे तुम बातें तो बढ़िया करती हो, परंतु तुम्हारी इन बातों में दम नहीं है। तुम मेरे सामने उस कीड़े की तरह हो जो कि बिना मतलब किसी के भी हाथों मारा जाता है।
फिर क्या था, वे कौवा अपना अवंशिक आला निकालता है जिससे वे हर पक्षी को अपने वश में कर लेता था और वह मीनू चिड़िया को भी अपने वश में करने लगता है। परंतु मीनू चिड़िया होशियार थी, वह जानती थी अगर उसने कौवे के उस आले में देखा तो वे कौवे के वश में हो जाएगी और फिर वे उस कौवे का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती, इसलिए वे सिर्फ नीचे देखती रहती है। वे बेचारा कौवा तो ये समझ रहा होता है कि मीनू चिड़िया उसके वश में हो चुकी है।
अरे चिड़िया, अब तुम मेरे वश में हो और अब तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। अब मैं जैसा तुम्हें कहूँगा तुम वैसा ही करोगी, करोगी ना?
आप जैसा मुझे कहेंगे मैं वैसा ही करूँगी।
फिर क्या था, वे खूनखार कौवा मीनू चिड़िया को उन चार खूनखार चीलों के सामने डाल लेता है ताकि वह मीनू चिड़िया को मारकर उसका सारा खून निकाल सकें। परंतु मीनू चिड़िया होशियार थी, वे कौवे के वश में बिल्कुल भी नहीं थी और वे अपने उपाय के मुताबिक एक ज़ोरदार आवाज़ लगाती है।
अरे बबलू बादल भैया, कहाँ हैं आप? जल्दी यहाँ पर आइए।
मीनू चिड़िया की आवाज़ लगाते ही वे बबलू बादल फौरन से वहाँ पर आ जाता है। दरअसल मीनू चिड़िया जानती थी कि किसी भी पक्षी को वश से बाहर निकालना है तो उस पर पानी फेंक कर उसको वश से बाहर निकाल सकते हैं, इसलिए उसने बादल से पहले ही बात करी हुई थी कि उसकी आवाज़ लगाते ही वे आए और उन चीलों पर पानी बरसा दे ताकि वे उस कौवे के वश से बाहर आ जाएं। फिर क्या था, वे बबलू बादल अपने काम से लग जाता है और उन चारों चीलों पर पानी बरसाने लगता है। पानी के बरसते ही वे चीलें फौरन से अपने होश में आ जाती हैं। वे अब उस कौवे के वश में नहीं थीं। चीलों के वश में आते ही मीनू चिड़िया चीलों को सारी बात बताती है कि कैसे उस खूनखार कौवे ने उन चारों चीलों का फ़ायदा उठाया है। ये सारी बातें सुनकर उन चारों चीलों को उस कौवे पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वे मीनू चिड़िया से कहती हैं, अरे मीनू चिड़िया, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, तुमने हमें उस कौवे के वश से आज़ाद किया है और तुम अब बिल्कुल चिंता मत करो, हम उस कौवे से अपने बदला ज़रूर लेंगे। उसने हमें इस्तेमाल किया है, हम उसे जान से मार डालेंगे। फिर क्या था, उन चारों चीलों का क्रोध इतना बढ़ चुका था कि वे बिल्कुल भी देरी नहीं करती और फौरन से उस कौवे के पास जाती हैं और एक एक कर कर उसे जान से मार डालती हैं। उस कौवे का अंत उसके सामने था, उसकी अब मृत्यु हो चुकी थी। वहीं दूसरी तरफ जंगल में तोते महाराज भी मीनू चिड़िया से बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि मीनू चिड़िया ने जंगल को एक बहुत बड़ी मुसीबत से निकाल दिया था। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि मुसीबत चाहे जितनी भी बड़ी हो, हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए।